नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
jac board दसवीं बारहवीं साइंस के रिजल्ट जारी। मैट्रिक में पंचानवे पॉइंट तीन आठ प्रतिशत और इंटर में इक्यासी पॉइंट चार पाँच प्रतिशत स्टूडेंट पास। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने दसवीं और बारहवीं की साइंस बोर्ड का रिजल्ट जारी कर दिया है। मैट्रिक की परीक्षा में पंचानवे पॉइंट तीन आठ फीसदी और इंटर साइंस की परीक्षा में इक्यासी पॉइंट चार पाँच प्रतिशत बच्चों ने सफलता हासिल की। बता दें, स्कूली शिक्षा साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने रिजल्ट जारी किया है। इस दौरान माध्यमिक शिक्षा के निदेशक सुनील कुमार, जैक के अध्यक्ष डॉक्टर ए के महतो, जैक उपाध्यक्ष डॉक्टर विनोद सिंह और जैक के सचिव एम के सिंह भी मौजूद रहे। स्टूडेंट अपना रिजल्ट जैक की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। जैक दसवीं बोर्ड परीक्षा में अड़सठ पॉइंट तीन दो फीसदी छात्रों ने फर्स्ट डिवीजन से पास किया है। वहीं उनचालीस पॉइंट दो पाँच फीसदी छात्र सेकेंड डिवीजन और दो पॉइंट सात दो फीसदी थर्ड डिवीजन से पास किए हैं। वहीं इंटर साइंस की बोर्ड परीक्षा में नब्बे पॉइंट छः जीरो फीसदी स्टूडेंट ने फर्स्ट डिवीजन हासिल किया है। वहीं सात पॉइंट छः तीन फीसदी छात्र सेकेंड डिवीजन से और जीरो पॉइंट जीरो दो फीसदी छात्र थर्ड डिवीजन से पास किए हैं। तीन दिनों तक हाई अलर्ट पर Jharkhand पुलिस। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के Jharkhand दौरे को देखते हुए अगले तीन दिनों तक Jharkhand पुलिस हाई अलर्ट पर रहेगी। राष्ट्रपति सुरक्षा को लेकर सीनियर आईपीएस अफसरों सहित कई दूसरे अफसर अपनी अपनी जिम्मेदारी संभाल चुके हैं। Jharkhand पुलिस के सीनियर आईपीएस अधिकारी एडीजी मुख्यालय एम एल मीना 24 मई देवघर में तैनात रहेंगे। वहीं 24 मई को राष्ट्रपति बाबा बैजनाथ मंदिर में भगवान शिव का दर्शन करेंगी। वहीं 25 मई को राष्ट्रपति खूंटी जाएंगी। खूंटी में रांची रेंज के आईजी पंकज कंबोज सुरक्षा व्यवस्था की जिम्मेदारी संभाल रहे हैं। एडीजी एम एल मीना के अलावा देवघर में धनबाद की ग्रामीण एसपी रेशमा रमेशन, जमशेदपुर ग्रामीण एसपी मुकेश नुलायत, कोडरमा के एसडीपीओ प्रवीण पुष्कर को भी देवघर में तैनात किया गया है। वहीं 25 मई के राष्ट्रपति के खूंटी में आयोजित कार्यक्रम को लेकर रांची रेंज के आईजी पंकज कंबोज खूंटी में ही तैनात रहेंगे। खूंटी में पंकज कंबोज के अलावा जैप दस के commandant IPS Dhananjay Singh, IRB के commandant Anup Lal, STF SP Sanjay Kispotta, Seraikela SDPO Harvinder Singh भी खूंटी में तैनात रहेंगे। राष्ट्रपति के Jharkhand आगमन को लेकर कारकेट का किया गया रिहर्सल। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के Jharkhand दौरे को लेकर पुलिस प्रशासन की ओर से कड़ी सुरक्षा के बीच कारकेट का रिहर्सल किया गया। तय रूट पर पुलिस पदाधिकारी और जवानों ने कारकेट का रिहर्सल किया। इस दौरान प्रमुख सड़कों पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम दिखे।
बता दें 24 मई को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू तीन दिवसीय दौरे पर Jharkhand आ रही हैं। राष्ट्रपति के आगमन को लेकर मंगलवार को Ranchi एयरपोर्ट से लेकर राजभवन, राजभवन से लेकर अल्बर्ट एक्का चौक तक कारकेट का रिहर्सल किया गया। इस दौरान विभिन्न सड़कों पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम दिखे। वहीं राष्ट्रपति के आगमन को लेकर पुलिस प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। 24 मई को Ranchi एयरपोर्ट पर पहुंचने के बाद राष्ट्रपति का काफिला जिस रूट से राजभवन पहुंचेगा और फिर वहां से जिस रूट के द्वारा अल्बर्ट एक्का चौक और Jharkhand हाईकोर्ट तक पहुंचेगा। अल्पसंख्यकों को छल रही है Jharkhand सरकार। Jharkhand में मुसलमानों को लेकर राजनीतिक आए दिन देखने को मिलती है। राज्य में सत्ता पर आसीन कांग्रेस, जेएमएम, राजद और वाम दल जैसी पार्टियां खुद को मुसलमानों का हितैषी बताती है। वहीं भारतीय जनता पार्टी अपने को मुसलमानों का रहनुमा बताकर कांग्रेस, जेएमएम और राजद जैसी पार्टियों पर आरोप लगाने से पीछे नहीं हट रही। बता दें, Jharkhand से जाने वाले हज यात्रियों की तो वर्तमान में Jharkhand की राजधानी Ranchi से विमान सेवा की शुरुआत नहीं हो पा रही है, जिसको लेकर कांग्रेस, झामुमो और राजद केंद्र में बैठी भाजपा की सरकार पर खूब हमला करते नजर आ रहे हैं। वहीं Jharkhand से जाने वाले हज यात्रियों के लिए Ranchi से विमान की सुविधा नहीं मिलने के बाद हज कमेटी के चेयरमैन और विधायक इरफान अंसारी भारतीय जनता पार्टी पर भी खूब निशाना साध रहे हैं। वहीं जेएमएम कोटे से मंत्री बने हफीजुल हसन अंसारी भी विमान सेवा शुरू नहीं होने पर केंद्र सरकार को कोसने से पीछे नहीं हटते दिख रहे। कोडरमा के बच्चों ने मैट्रिक में किया शानदार प्रदर्शन। Jharkhand में मैट्रिक का रिजल्ट जारी हो गया है। प्रदेश के सभी 24 जिलों में कोडरमा का रिजल्ट शानदार रहा है। कोडरमा में जितने बच्चों ने परीक्षा दी थी उसमें से संतानवे पॉइंट जीरो दो फीसदी बच्चे पास हुए हैं, जबकि राजधानी Ranchi में पास करने वाले बच्चों का प्रतिशत चौहत्तर पॉइंट पाँच दो फीसदी रहा है। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से मंगलवार को जारी किए गए रिजल्ट में यह जानकारी दी गई है। मैट्रिक में जमशेदपुर की श्रेया टॉपर। Jharkhand बोर्ड के दसवीं और इंटर साइंस के परिणाम जारी हो चुके हैं। जैक अध्यक्ष ने रिजल्ट जारी किए हैं। मैट्रिक में पंचानवे पॉइंट तीन आठ प्रतिशत बच्चे पास हुए, वहीं इंटर साइंस में पास का प्रतिशत इक्यासी पॉइंट चार प्रतिशत रहा। बता दें, जैक अध्यक्ष अनिल कुमार महतो इसके लिए बच्चों को शुभकामनाएं दी है। जैक ने मैट्रिक और इंटर साइंस के रिजल्ट जारी कर दिए हैं। इसके साथ ही Jharkhand के विद्यार्थियों के इंतजार की घड़ियां समाप्त हो चुकी। बता दें, काउंसिल के चेयरमैन अनिल कुमार महतो ने रिजल्ट जारी किया है। वहीं मैट्रिक में जमशेदपुर के श्रेया ने प्रदेश में टॉप किया है। वहीं dumka के सौरव कुमार दूसरे स्थान पर है, जबकि हजारीबाग की दीक्षा भारती और चास के रहने वाले दीप मित्रा तीसरे टॉपर हैं। इसी तरह इंटर साइंस में रामगढ़ की दिव्या कुमारी ने पूरे Jharkhand में अव्वल रही है। वहीं दूसरे स्थान पर Ranchi की खुशी कुमारी है। वहीं Ranchi की ही प्रियंका घोष और हजारीबाग के पवन कुमार राणा तीसरे नंबर पर एक साथ हैं। रिम्स में गर्भवती ने पांच बच्चों को दिया जन्म। रिम्स में सोमवार को एक गर्भवती ने पांच बच्चों को जन्म दिया है, जिसके बाद पूरे अस्पताल में यह चर्चा का विषय बना रहा। बता दें, चतरा जिले के इटखोरी स्थित मलकपुर गांव निवासी अनीता कुमारी ने एक साथ पांच बच्चों को जन्म दिया है। सभी नवजातों का वजन एक किलो के आसपास है, जिसके बाद बच्चों को नियोनेटल वार्ड में भर्ती कराया गया। यहां इनकी सेहत पर नजर रखी जा रही है। डॉक्टरों ने बताया है कि बच्चों का वजन कम है, प्री मैच्योर है। उनका जन्म 26 से 27 हफ्ते में ही हो गया है।
देखभाल की जा रही है। कम से कम एक माह तक बच्चों को बहुत ज़्यादा देखभाल की जरूरत है। प्रयास कर रहे हैं कि सभी को स्वस्थ कर दिया जाए। बच्चों के मां की स्थिति ठीक है। Jharkhand रग्बी एसोसिएशन 300 खिलाड़ियों को दे रहा ट्रेनिंग। 1823 में फुटबॉल मैच खेले जाने के दौरान ही रग्बी खेल का आविष्कार हुआ है। विलियम वेब एलिस, जो ग्रेट ब्रिटेन के स्कूली छात्र थे, उन्होंने ही फुटबॉल हाथ में लेकर दौड़ लगाई थी और रग्बी फुटबॉल खेल की शुरुआत हुई। बता दें, रग्बी को अब भारत में भी खेला जाता है। रग्बी को प्रति टीम 15 खिलाड़ियों के साथ बनाया जाता है। आठ खिलाड़ी स्क्रम में और सात खिलाड़ी पूरे मैदान में बिखरे हुए होते हैं, जिन्हें बैक कहा जाता है। बता दें, दोनों सिरों पर एच आकार के गोल पोस्ट के साथ एक आयताकार मैदान पर अंडाकार आकार की गेंद के साथ अंक बनाने की कोशिश करते हैं। Jharkhand रग्बी एसोसिएशन राज्य में रग्बी के विस्तार में लगा है। 2011 में Jharkhand के नेशनल गेम्स की मेजबानी के बाद रग्बी एसोसिएशन सामने आया और इस खेल को आगे बढ़ाने में लग गया। बता दें, 2014-15 में राष्ट्रीय जूनियर रग्बी चैंपियनशिप का आयोजन कराया गया। वहीं 2021 में Jharkhand ओलंपिक संघ से परमानेंट मेंबर बने हैं। Ranchi में भीषण सड़क हादसा, 20 बारातियों को कुचला, तीन की मौत। Ranchi जिला के सिकंदरी थाना क्षेत्र में एक भीषण सड़क हादसा में तीन लोगों की मौत हो गई है और डेढ़ दर्जन से अधिक लोग घायल हैं। एक तेज रफ्तार कार ने बारात में कई लोगों को रौंद दिया है। इनमें दूल्हा और दुल्हन के मौसा समेत तीन लोगों की मौत हो गई। करीब 20 लोग घायल हो गए, जिन्हें क्यूरेस्ट ग्लोबल हॉस्पिटल और रिम्स में भर्ती कराया गया। यह भीषण हादसा सोमवार देर रात सिकंदरी थाना क्षेत्र के सांडी में हुआ है। अनगढ़ा के गोदली पोखर के लुपुंग जाड़ा से बारात सुंडी पहुंची थी। बता दें, बारात दुल्हन के दरवाजे पर लग चुकी थी। बारात का स्वागत चल रहा था। इसी दौरान एक तेज रफ्तार कार सड़क के किनारे लगी बारात में घुस गई। Jharkhand के कई जिलों में झमाझम बारिश। Jharkhand के मौसम को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की माने तो आज 23 मई को Ranchi जिले के कुछ भागों में कहीं-कहीं गर्जन के साथ हल्के और मध्य दर्ज की बारिश होने की संभावना है। इसके साथ ही जिले के कुछ स्थानों पर तेज हवा भी देखी जा सकती है। साथ ही मौसम विभाग ने लोगों को सतर्कता बरतने की नसीहत दी है और सुरक्षित स्थान पर रहने की सलाह दी है। बता दें कि पाकुड़, साहेबगंज, गोड्डा जिले के कुछ भागों में भी अगले एक से तीन घंटे में हल्के और मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। साथ ही तेज हवा भी देखी जा सकती है, जिसकी रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार होगी। वहीं मौसम विभाग ने पूर्वानुमान किया है कि पलामू, लातेहार जिले के कुछ भागों में भी बारिश की संभावना है। Jharkhand के 10 लाख का इनामी नक्सली रामदयाल महतो बीमार। पीराटांड़ थाना क्षेत्र के पिपराडीह का रहने वाला इनामी और कुख्यात नक्सली रामदयाल महतो उर्फ बच्चन दा पिछले कुछ दिनों से बीमार चल रहा है। पुलिस को सूचना है कि वह पारसनाथ की तराई स्थित मधुबन थाना क्षेत्र के एक गांव में स्थानीय झोलाछाप चिकित्सकों से अपना इलाज करवा रहा है। रामदयाल महतो उर्फ बच्चन दा नक्सली संगठन में जोनल कमेटी मेंबर हैं और पिछले कई वर्षों से वह पारसनाथ से लेकर टुंडी तक कई नक्सली घटनाओं को अंजाम दे चुका है। बीते कुछ माह पूर्व 25 लाख के इनामी नक्सली कृष्ण हंसदा की गिरफ्तारी के बाद पारसनाथ इलाके में फिलहाल रामदयाल महतो की संगठन की देखरेख कर रहा है और संगठन को मजबूत करने में जुटा हुआ है। जनसेवकों की हड़ताल का जिला परिषद सदस्यों ने किया समर्थन। लातेहार जिले में जनसेवक अपने ग्यारह सूत्री मांगों को लेकर 9 मई से हड़ताल पर है। हड़ताल पर बैठे जनसेवक लगातार सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं। उनका कहना है कि जब तक उनकी मांगों को सरकार पूरा नहीं करेगी उनका आंदोलन जारी रहेगा। वहीं 23 मई को बरवाडीह के जिला परिषद सदस्य कन्हाई सिंह, लातेहार के जिला परिषद सदस्य विनोद उरांव व सरयू प्रखंड के जिला परिषद सदस्य बुधेश्वर उरांव समाहरणालय परिसर स्थित धरना स्थल पहुंचे। उन्होंने जनसेवकों की हड़ताल का समर्थन किया। उन्होंने कहा है कि जनसेवकों से सभी तरह के काम लिए जाते हैं, इसके बावजूद उनके हितों की अनदेखी की जा रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स पर अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.